वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका drx Rajesh health pharma में। आज हम cefixime तथा ofloxacin antibiotics के बारे में जानेंगे। यह दोनों अलग अलग antibiotics कॉम्बिनेशन है, जिसका प्रयोग बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। सबसे पहले हम इस टैबलेट के brand name के बारे में जान लेते हैं, फिर हम जानेंगे इस टैबलेट के यूज़ क्या है, उसके बाद हम जानेंगे किन किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इस दवा का प्रयोग लिया जाता है। इसकी डोज तथा side effect के बारे में हम जानेंगे। जो इसके पॉपुलर brand name है उसमें zifi O tablet, mahacef plus tablet, हाइजीसिल plus tablet, Omnex O tablet तथा टैक्सिम ओ एक्स टैबलेट, ये इसके प्रमुख ब्रांड्स है। इसके अलावा भी हो सकता है कोई और नाम से ये टैबलेट मिले। अब अगर इस टैबलेट की स्ट्रेंथ की बात करें, क्या-क्या स्ट्रेंथ में बनाई जाती है, तो यह टैबलेट दो अलग-अलग स्ट्रेंथ में बनाई जाती है, जिसमें पहली स्ट्रेंथ में cefixime 100 मिलीग्राम तथा ofloxacin 100 मिलीग्राम और दूसरी स्ट्रेंथ में cefixime 200 मिलीग्राम और ofloxacin भी 200 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में बनाई जाती है। यह दो अलग-अलग स्ट्रेंथ में बनाई जाती है। 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ बच्चों के लिए तथा 200 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ एडल्ट के लिए उपयोग में लाई जाती है। इस टैबलेट में cefixime third generation cephalosporin group की दवा है, जो कि ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। साथ ही यह टैबलेट उन व्यक्तियों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है जो पेनिसिलिन ग्रुप से एलर्जिक है, पेनिसिलिन ग्रुप से रेजिस्टेंस है। और इसमें जो ofloxacin है ये फर्स्ट जनरेशन फ्लोरोक्विनोलोन है, जो बैक्टीरिया की रिपेयरिंग प्रोसेस को रोककर और इन्फेक्शन को ठीक करने का काम करता है। अब हम अगर इसके यूजेस के बारे में जानें, किन-किन बीमारियों को ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है, तो जैसे कि antibiotics दवा है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए लगभग सभी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। लेकिन मुख्यतः जिन बीमारियों को इस दवा द्वारा ठीक किया जाता है उनमें सबसे प्रमुख है यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट में होने वाला इन्फेक्शन, जिसमें जननांग से जुड़ी समस्याएं हैं, जिसमें पहली बीमारी है क्लेमाइडा। ये पुरुषों तथा महिलाओं दोनों में होने वाली बीमारी है। क्लेमाइडा में अगर पुरुषों में बीमारी होती है तो पुरुषों के टेस्टिस में सूजन आना, दर्द रहना, जलन जैसी समस्या हो सकती है। और महिलाओं में वेजाइनल डिस्चार्ज होना, पेशाब में जलन होना, दर्द रहना। और दूसरी जो बीमारी है वो है गोनोरिया। इसके सिम्टम्स भी क्लेमाइडिया के सिमिलर ही है। नेक्स्ट डिसीज की तरफ बढ़ें तो वो है पीआईडी, जिसे पल्मोनरी इन्फ्लामेटरी डिसीज कहते हैं।
यह महिलाओं में होने वाली समस्या है जिसमें महिला के कमर के नीचे के एरिया में ज़्यादातर दर्द रहता है। पेशाब में दर्द रहना, जलन रहना, साथ ही अगर इसको समय पे ठीक नहीं किया जाए तो क्लेमाइडिया और गोनोरिया में ये बदल जाते हैं। अगली बीमारी भी महिलाओं में होने वाली है जिसका नाम है सर्विसाइटिस। इसमें महिलाओं के सरफेस में सूजन आ जाती है और साथ ही वेजाइनल डिस्चार्ज भी रहता है। अगला जो मुख्य इसका यूज़ है वो है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, जिसमें निमोनिया प्रमुख है। निमोनिया लंग्स में होने वाला इन्फेक्शन है, जिसमें लंग्स में पानी या पस भर जाती है, सूजन आ जाती है। यह ज़्यादातर समस्या बच्चों में और एडल्ट्स में देखी गई है, जिसमें बच्चे या व्यक्ति को बुखार आना, खांसी चलना, जिसमें हार्ट रेट का कम या ज़्यादा हो जाना, सांस की जो गति है वो भी कम ज़्यादा होने लग जाती है और चेस्ट में पेन होने जैसी समस्या हो सकती है। तो इसको ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। साथ ही ब्रोंकाइटिस नाम की बीमारी है, जिसमें हमारी जो सांस नली है वहाँ पे सूजन आ जाती है, जिसमें सांस लेने में दिक्कत रहती है और खांसी भी कई बार व्यक्ति को चलती है। इसको भी यह टैबलेट द्वारा ठीक किया जाता है। और इस टैबलेट का एक और मुख्य यूज़ है, वो है टाइफाइड फीवर को ठीक करने के लिए। टाइफाइड फीवर वो बुखार होता है जिसमें व्यक्ति को तेज बुखार होता है, साथ ही उसकी मांसपेशियों में दर्द रहता है, उसे भूख नहीं लगती, हाथ पैरों में जलन होने जैसी समस्या रहती है और इसका जो इन्फेक्शन है वो इंटेस्टाइन से शुरू होता है। तो इसको ठीक करने के लिए यह टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। और इसके अलावा अदर इन्फेक्शन की बात करें तो ई एन टी, गले, नाक, कान से जुड़ी हुए जो इन्फेक्शंस हैं, आंखों से जुड़ा हुआ infection, skin soft tissue infection, bone joints का इन्फेक्शन, तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर है तो उसमें यह टैबलेट दी जाएगी। अब अगर हम इस टैबलेट की डोज के बारे में बात करें, कितनी मात्रा में यह टैबलेट दी जाती है, तो इस दवा की जो डोज है वो अन्य टैबलेट की तरह ही होती है, जो बीमारी तथा पेशेंट की एज के अकॉर्डिंग डिसाइड करके दिया जाता है। अगर बच्चे में जिसकी उम्र 12 साल से कम है उसमें किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तो 100 मिलीग्राम की जो टैबलेट्स है, कॉम्बिनेशन है, वो दिया जाएगा। वो मुख्यतः दो टाइम दे सकते हैं। साथ ही अगर एडल्ट्स में ये सब समस्या हो तो जो 200 मिलीग्राम की टैबलेट्स है वो दी जा सकती है और यह टैबलेट दिन में दो बार सुबह और शाम दी जा सकती है। इस टैबलेट की अगर ड्यूरेशन की बात करें तो कम से कम पाँच दिन डॉक्टर द्वारा दी जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा बारह दिन और ज़्यादा ही सीवियर इन्फेक्शन हो तो और भी आगे दिया जाता है। वो डॉक्टर के एडवाइस पे ही आपको लेना है।
और इस टैबलेट को हमेशा खाना खाने के बाद ही लिया जाता है। और एक सवाल cefixime तथा ofloxacin के बारे में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि यह प्रेगनेंसी में दिया जा सकता है या नहीं। तो इसे प्रेगनेंसी में नहीं दिया जा सकता, इसका रीज़न भी आप जान लीजिए। हालांकि cefixime tablet प्रेगनेंसी में बहुत ही सेफ़ है, दी जा सकती है, लेकिन ofloxacin जो है फ्लोरोक्विनोलोन क्लास की है तो ये प्रेगनेंसी में अनसेफ है, ये नहीं दिया जाएगा, क्योंकि यह cefixime तथा ofloxacin इन दोनों दवाओं का कॉम्बिनेशन है, इसलिए इसे प्रेगनेंसी में बिल्कुल भी नहीं दिया जाता। अब वीडियो के लास्ट में हम जान लेते हैं इस टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को साइड इफ़ेक्ट होते हैं इस दवा से तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन side effect है इसमें व्यक्ति का पेट दर्द होना, पेट में गैस बनना, आहार नाल में जलन होना, डायरिया व्यक्ति को हो सकता है, सिर दर्द हो सकता है, स्किन रैशेस, ईचिंग होना, तो ऐसी ही समस्या देखी जा सकती है अगर इस दवा से साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो। तो इसी के साथ वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy and take care.